मैं आज हैरान और परेशान हूं। सरकारें लोगों की हित की बात सुनना चाहिए। मैं रोजाना जिस आदमी की बिजली की बिल हर महीने की 5,000 आती थी, उसकी 50,000 रुपये आ गई। जिस स्कूल की बिल 30 से 40 हज़ार आती थी, जो स्कूल आज 8 महीने से बंद पड़ा है, उस स्कूल की बिल हर महीने की 50-60 हज़ार रुपये चली आ रही है। स्कूल खुलता ही नहीं है, लोग परेशान हैं, कंप्लेन कर रहे हैं। कोई जाकर के जहाँ पे रिलायंस का है रिलायंस के पास जा रहा है, जहाँ अदानी है अदानी के पास जा रहा है, जहाँ भिवंडी के अंदर, मुंब्रा के अंदर जहाँ टोरेंट कंपनी है उसके पास जा रहा है। और ये लोग धड़ल्ले से कह रहे हैं नहीं बिल्कुल सही बिल है। कैसे मान जाएं इस बात को? अरे भाई, बंद था स्कूल, 6, 7, 8 महीने स्कूल खुला ही नहीं, एक पंखा चला ही नहीं, एक लाइट जली नहीं। जब चलता था स्कूल तो 40,000 की बिल आती थी, स्कूल बंद है तो उसकी 1 लाख की बिल, 70,000 की बिल, और चेक करा रहे बोले बिल्कुल सही है। मैं नितिन राउत साहब से निवेदन करना चाहता हूं, जनता ने चुन के सरकारें दिया है, प्लीज़ मेहरबानी कीजिए, इसके ऊपर एक बैठक बुलाइए और ऐलान कीजिए हर एमएलए के एरिए में कि जिन जिन लोगों को शिकायत है कि उनकी बिलें ज़्यादा आ रही हैं, इस पर कुछ ना कुछ कंट्रोल होना चाहिए। अगर आप ये कह देंगे बिल भरना ही पड़ेगा तो मुझे लगता है कि ये बिल्कुल तरीक़ा सही नहीं होगा। नितिन राउत साहब, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ, इस चीज़ पे आप सर जोड़कर बैठ करके लोगों की परेशानियों को दूर कीजिए। आज दूसरे स्टेट्स में देख रहा हूँ मैं, बगल मध्य प्रदेश, राजस्थान और दूसरे स्टेट्स में लोगों की बिल के अंदर डिस्काउंट किया गया है। यहाँ तो डिस्काउंट की बात जाने दीजिए, बिल डबल और ट्रिपल चार्ज की जा रही है और इस पर कोई सुनवाई नहीं हो रही है। ये अफसोस की बात है। मैं निवेदन करता हूँ कि इस पर सुनवाई करके लोगों की परेशानी को दूर कीजिए। और आप इस तरह का स्टेटमेंट भेजेंगे कि नहीं बिल सबको भरना पड़ेगा, तो मुझे लगता है कि ये बहुत दुख की बात है और हम ऐसे स्टेटमेंट को सुनना नहीं चाहते।